स्टूडेंट स्ट्रेट लाइन का एक्सरसाइज 9.1 का क्वेश्चन कर लेते हैं। क्वेश्चन पूछा है एक्स वाई है ना, तो ये the y coordinate of every point on the x axis is क्या हो जाएगा, जीरो बेटा। The equation of the x axis is equal to always zero, ठीक है ना। अब एक्स के अलॉन्ग पूछा है, x coordinate of every point on the y axis will be zero और the equation of the y axis is zero. Question first का ये सोल्यूशन है, यही आपको नोट करना होगा, ठीक है ना। चलिए अब सेकंड सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन नंबर सेकंड जो है, तो ये वाला इसमें, अ, पूछ रखा है find the equation of the line which passes through the point minus four comma three with slope. Slope का मतलब एम की वैल्यू जो है बेटा, ठीक है ना। तो हमें क्या लेट कर लेना है कि जो पासेस थ्रू पॉइंट है एक्स नॉट वाई नॉट है, जिसको कंपेयर कर लेंगे किससे, माइनस फोर कामा थ्री से जो है, माइनस पॉइंट पॉइंट दे रखा है माइनस फोर कामा थ्री, आपको कंपेयर कर लेना है एक्स नॉट वाई नॉट से जो है, ठीक है। और जो slope है बेटा, slope का मतलब है m की value, m is equal to क्या दे रखा है यहाँ पर, one by two, one upon two. तो फार्मूला बताया था y माइनस वाई नॉट है ना, लक्ष्य है x माइनस एक्स नॉट, ठीक। तो why not की वैल्यू क्या हो गई, थ्री। देखो ये एक्स नॉट हो गया, ये why not हो गया, ठीक है ना, इक्वल टू एम की value one upon two, x minus x naught की वैल्यू माइनस फोर है तो प्लस फोर हो जाएगा यहाँ पर आकर, ठीक है। अब क्रॉस मल्टीप्लाई कर लीजिए, टू वाई माइनस क्या हो जाएगा, टू वाई माइनस सिक्स हो जाएगा और एक्स प्लस फोर, ठीक है। अब x के टर्म में लिखना चाहते हैं तो x माइनस मतलब ये टू वाई और सिक्स प्लस फोर टेन हो जाएगा, plus ten equal to zero. समझ आ रहा है लक्ष्य कि इसको बताएं? चलिए, तो ये आपका क्वेश्चन नंबर टू हो गया। क्वेश्चन नंबर थ्री बोल रहा है find the equation of the line which passes through zero comma zero. तो जो एक्स नॉट वाई नॉट है उसको क्या हो जाएगा, zero comma zero. Question number three, question number three, तो एक्स नॉट वाई नॉट आपका हो जाएगा जीरो कमा जीरो, दे रखा है पासेस थ्रू जो है, ठीक है। और slope m ही होगा, तो यही now using formula y minus y naught, Equal to m x minus x naught. तो why not की ज़ीरो हो गई, एम ऐसे ही रहेगा, एक्स माइनस ज़ीरो, तो वाई इक्वल टू क्या आ जाएगा बेटा, एम एक्स, बस हो गया। नोट कर लीजिए, तीसरे का आंसर हो गया। छोटे छोटे क्वेश्चन है, बस थोड़े से ध्यान से पढ़ करके लगाने होंगे। क्वेश्चन नंबर फोर करेंगे। क्वेश्चन नंबर फोर, अच्छा नोट करते चलो ना, ये इधर से आप मिटा देते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर में दे रखा है यहाँ पर angle 75 degree, find the equation of the line. Equation find करना है लाइन का, ठीक है ना। ये जो भी फाइंड कर रहे क्या है, सब इक्वेशन ही है लाइन का। तो जो जो पास हो रही है लाइन टू कोऑर्डिनेट जो है two comma two root three है। तो सबसे पहले करेंगे जो slope दे रखा, जो एंगल दे रखा है m equal to tan theta के जगह पर 75 डिग्री, ठीक है ना। हमें पता है बेटा, इसको हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं, ऐसे लिख सकते हैं टेन थर्टी फाइव और फोर्टी फाइव का रिलेशन बना लेते हैं, फोर्टी फाइव प्लस तो थर्टी फाइव कर रहा हूँ, थर्टी डिग्री। तो टेन ए प्लस बी का फार्मूला लक्ष्य बताया था, क्या होता है याद है? Tan A plus B equal to tan A plus था इंटू था, प्लस था, ठीक है, प्लस टेन बी और यहाँ माइनस हो जाए tan A into tan B. अब इसी में हम क्या करेंगे, पुट कर लेंगे, ए की जगह पर 45, बी की जगह पर 30 डिग्री, ठीक है। तो tan 45 plus tan 30 degree upon में one minus tan 45 into tan 30 degree बेटा। टेन फोर्टी फाइव की वैल्यू क्या होती है, वन, उन्हें फोर्टी फाइव की वन होती है, प्लस थर्टी की वन बाई रूट थ्री होता है, वन अपॉन रूट थ्री, ठीक है, one minus one into one upon में रूट थ्री। एलसीएम साइड में ले लेते हैं जो है one plus one upon under root three, तो रूट थ्री, ये रूट थ्री हो जाएगा, ये वन हो जाएगा, आ जाएगा ना ये चीज़, क्या आएगा, root three plus one upon में रूट थ्री, इसका भी वही आएगा, बस माइनस में आएगा, रूट थ्री नीचे जो है रूट थ्री माइनस वन, ये कैंसिल आउट हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए फिर उसके बाद हम लोग क्या लिख लेंगे, फिर इसको तो हटा देते हैं।
इसके बाद हम लिखेंगे ये root three plus one upon में रूट थ्री माइनस वन आ गया, ठीक है ना। ये आ गई आपकी एम की वैल्यू, क्या आ गई, एम इक्वल टू आ गया। चलिए तो अब क्या करेंगे, अब लाइन का इक्वेशन लिखेंगे। लाइन का equation y minus y naught, y minus y naught m x minus x naught, ठीक है ना। अब पॉइंट दे रखा है two comma two root three बेटा, two comma two root three से पास हो रहा है, तो ये एक्स नॉट हो गया, ये why not हो गया। तो y minus why not की जगह पर टू अंडर रूट थ्री और एम की वैल्यू अभी निकाला है root three plus one upon में रूट थ्री माइनस वन, ठीक है। और x की जगह, एक्स नॉट की जगह पर टू, ठीक है ना बेटा। क्रॉस मल्टीप्लाई कर लेते हैं, रूट थ्री माइनस वन जो है इसके साथ मल्टीप्लाई कर लेते हैं, उसको ऐसे ही छोड़ देते हैं, ठीक लक्ष्य है। चलो बहुत बढ़िया। Y minus two under root three और ये root three minus one equal to root three plus one और क्या हो जाएगा एक्स माइनस टू। मल्टीप्लाई करो, ये इसमें मल्टीप्लाई करोगे अंडर रूट थ्री वाई हो जाएगा, फिर मल्टीप्लाई करोगे वाई का माइनस वाई हो जाएगा, फिर इसका मल्टीप्लाई करेंगे क्या हो जाएगा बेटा सिक्स, और ये हो जाएगा plus two root three is equal to, इसका मल्टीप्लाई करेंगे under root three x minus two under root three, खुल अंडर रूट थ्री एक्स हो गया, हाँ, और ये minus two root three plus x minus two, ठीक है। जल्दी सॉल्व करके बताइए बेटा, हमें आप एक्स और वाई के टर्म में रखना है, जो इसको एक्स और वाई के टर्म में रख लेना है। देखो बेटा ध्यान से देखो, यहाँ पर क्या करना है कि वाई और एक्स वाले टर्म को एक साथ रख लेते हैं, ठीक है ना। चलिए तो ये under root three y minus y, ये रूट थ्री एक्स को इधर लाएंगे, माइनस रूट थ्री एक्स हो जाएगा, ठीक है बेटा, और ये भी ये माइनस एक्स हो जाएगा, और नंबर वाले को एक, तर, एक तरफ कर लेते हैं। बचा क्या, minus two root three minus two बचा, उधर जा करके प्लस सिक्स हो जाएगा, ये उधर जा करके माइनस टू रूट थ्री हो जाएगा, ठीक है ना। क्या हो जाएगा, minus two root three. Common ले लेंगे इसमें से, कॉमन वाई कॉमन हो जाएगा, तो under root three minus one, इसमें से कॉमन क्या हो जाएगा बेटा एक्स, तो under root three plus one हो जाएगा इक्वल टू, ध्यान दीजिए हम माइनस, ये क्या हो जाएगा माइनस टू रूट थ्री और माइनस टू रूट थ्री क्या हो जाएगा लक्ष्य माइनस फोर रूट थ्री, और प्लस फोर, तो बस हो गया। आप x के टर्म x को पहले लिखना चाहें तो लिख लीजिए x under root three plus one, ये plus y under root three minus one equal to common ले लेंगे फोर, तो under root three minus one, ठीक है। माइनस का जब मल्टीप्लाई कर लेंगे बेटा तो माइनस खत्म हो जाएगा, तो बचेगा ये x under root three plus one minus y under root three minus one equal to four under root three minus one जो है। ये चेक करिए, ये आंसर दे रखा होगा आपका under root three plus one x minus y, एकदम सही है, ठीक है ना, कोई दिक्कत लक्ष्य है। ये जो माइनस माइनस था ना, इसको हमने क्या किया, कॉमन लेके कैंसिल कर लिया इसको, ठीक, ये आपका फाइनल आंसर हो गया। चलिए नोट कर लीजिए, अगर नोट नहीं किया तो फटाफट। चलिए क्वेश्चन फाइव करते हैं जो है। देखा है, find the equation of the line which intersect the x axis at a distance of three unit to the left of origin with slope दे रखा है बेटा माइनस टू, slope का मतलब एम की value. Question number five, slope का मतलब क्या हो जाएगा, एम की value, m equal to minus two दे रखा है, ठीक है ना, वही <clears throat> फार्मूला यूज कर लेंगे। slope में x axis intercept, intercept d, then the equation of the line क्या हो जाएगा, y equal to m x plus c था, तो यहाँ पर y equal to m x minus d लिख लेंगे, ठीक है ना। चलिए तो d भी दे रखा है यहाँ पर, d दे रखा है कि distance x axis at a distance of three unit left बोला है, टू द लेफ्ट जो है, तो d की वैल्यू भी क्या हो जाएगी, माइनस थ्री हो जाएगी, लेफ्ट का मतलब माइनस, तो पुट करेंगे minus two x minus minus क्या हो जाएगा, प्लस, ठीक है ना, तो minus two x minus six हो जाएगा, वाई इक्वल टू, ये आपको इक्वेशन मिल गया। अभी उसको रीअरेंज करना चाहें तो कर सकते हैं, इधर लाएंगे तो प्लस टू एक्स हो जाएगा, ये प्लस वाई ऑलरेडी है, और इधर लेकर आएंगे क्या हो जाएगा, plus six is equal to zero, ये आपका आंसर हो गया। क्वेश्चन नंबर फाइव, ठीक है लक्ष्य है।
एक बार देख लें कौन सा डिलीट है। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स करते हैं जो है। क्वेश्चन नंबर सिक्स में एंगल दे रखा है थर्टी डिग्री जो है। Question number six, m equal to tan thirty degree. Tan thirty की वैल्यू क्या होती है लक्ष्य? वन बाई रूट थ्री जो है। और हमें पता है इक्वेशन जो है जब इंटरसेप्ट करेगा तो है y equal to m x plus c. जब इंटरसेप्ट वाला फार्मूला यहाँ पर लिख लेंगे, ठीक है ना, y equal to m x plus c जो है, m की value one upon under root three x और c की वैल्यू कांस्टेंट दे रखा है टू, ठीक है ना, लिखा है टू यूनिट, जब यूनिट टू यूनिट लिखा हुआ है तो यहाँ पर क्या रख लेंगे two, y equal to, cross multiply कर लीजिए, under root three y, LCM लेकर कर लेंगे, इसका एलसीएम ले लो, रूट थ्री एक्स प्लस हो जाएगा टू रूट थ्री, तो यहाँ लिख लेंगे root three y equal to x plus two root three, ये आंसर हो जाएगा। अब x के टर्म में लिखना चाहते हो तो x इधर आकर के क्या हो जाएगा, माइनस एक्स हो जाएगा, अब plus under root three y और ये भी इधर आकर क्या हो जाएगा two under root three. Minus common लेना चाहोगे तो कॉमन लेकर करेंगे तो मल्टीप्लाई हो जाएगा, x minus under root three y plus two root three equal to zero, ये आंसर हो जाएगा। और करके लिख दिया, ठीक है ना, नोट कर लो लक्ष्य। क्वेश्चन नंबर सेवन बोल रहा है find the equation of the line which passes through the point minus one comma one and two comma minus four. तो जो लाइन पास करती है एक्स वन वाई वन और एक्स टू वाई टू से, तो वो वाला इक्वेशन यूज़ कर लेंगे जो अभी यूज़ करते आए हैं। लगाए लक्ष्य इधर ना, क्वेश्चन नंबर सेवन। तो y इक्वल टू, देखिए दो पॉइंट दे रखा है बेटा, y दो पॉइंट क्या क्या दे रखा है, माइनस वन कमा वन और two comma minus one comma one और two comma minus four. Formula क्या है, y minus y one इक्वल टू एम की वैल्यू, एम की value y two minus y one बेटा, x two minus x one, दूसरा एक्स माइनस एक्स वन। तो ये एक्स वन हो गया, ये वाई वन हो गया, ये एक्स टू हो गया, ये वाई टू हो गया जो, ठीक है ना। तो चलिए पुट करते हैं, y माइनस वाई वन की जगह पर वन हो गया, वाई टू की जगह पर माइनस फोर है, माइनस फोर और वाई वन की जगह पर वन, एक्स टू की जगह पर टू और एक्स वन की जगह पर माइनस वन है तो प्लस वन हो जाएगा। तो एक्स माइनस एक्स वन की जगह पर अब ये प्लस वन हो गया, ठीक है ना। या हम इसको ऐसे लिख सकते हैं माइनस फाइव बाई थ्री, समझ रहे हो लक्ष्य है। और ये y minus one, y minus one जो है, दूसरा जो है एक्स प्लस वन है। Cross multiply three y minus three equal to minus five x minus five. अब आप चाहें तो आप एक्स के टर्म में लिख लें जो है, हाँ है ना, माइनस फाइव एक्स बेटा प्लस थ्री वाई और माइनस थ्री इधर आकर प्लस फाइव हो जाएगा इक्वल टू जीरो, तो minus five x minus five x plus three y और क्या हो जाएगा plus two equal to zero. तो क्रॉस माइनस का मल्टीप्लाई कर लेंगे तो five x minus three y minus two equal to zero जो है, वाई माइनस वन और x plus one, three y minus three हो गया, minus five x minus five हो गया, तो हमने माइनस फाइव एक्स को इधर कर लिया, ठीक है बेटा, और प्लस थ्री वाई ऐसे ही था एज इट इज, और माइनस थ्री भी एज इट इज था, इधर आके प्लस फाइव हो गया, तो minus five x plus three y plus two, minus का मल्टीप्लाई कर लेंगे तो ये वैल्यू मिलेगी, ठीक है। फाइव एक्स प्लस दे रखा होगा बुक में, five x plus three y, note कर ले आंसर, पीछे आंसर भी चेक कर लेना इसका। तो गाइस माइनस फाइव एक्स इधर आकर के क्या होगा, प्लस होगा ना, माइनस फाइव एक्स इधर प्लस एक्स हो जाएगा, प्लस थ्री वाई, अब ठीक है, ठीक है ना। तो फाइव एक्स हो जाएगा आकर के, ये प्लस थ्री वाई और माइनस थ्री उधर आके प्लस फाइव, ठीक, five x plus three y plus two equal to zero, ठीक है ना। ये ध्यान देना है, इधर से उधर ट्रांसफर होगा तो प्लस माइनस को ध्यान देते चलना है। ब्लर हो रहा है, हाँ ठीक है। क्वेश्चन नंबर एट करते हैं, बोला है find the, the vertices triangle दे रखा है, ठीक है ना, ये ट्रेंगल दे रखा है, P टू कमा वन, दूसरा जो है Q minus two comma three, दूसरा जो है R, ये दे रखा है आपका फोर कमा फाइव। और ये I think figure बना रखा है बुक में जो है, लक्ष्य है कि नहीं बनाया है? नहीं, ये तो ठीक है। ये बोल रहा है ना कि find the equation of median through the vertex R जो है, R से एक median यहाँ पर एल ड्रॉ कर लिया, तो पहले एल यहाँ से इस दो पॉइंट का हम लोग वो सेक्शन फॉर्म वो यूज़ कर लेंगे जो है, लाइन वाला इक्वेशन लगा करके वैल्यू निकाल लेंगे। मिड मिड पॉइंट फार्मूला जो है, ये दो पॉइंट का मिड पॉइंट फार्मूला लगा लेंगे।
हाँ मध्यिका।
हाँ हाँ, मिड पॉइंट फार्मूला वही x one, x one plus x two upon में two comma y one plus y two, ठीक है ना। मान लो इसको है ना फार्मूला लिखता हूँ, mid, mid point, mid point formula जो है, तो ये था कि x one plus x two upon में टू और y one plus y two upon में टू। तो हम अगर P पॉइंट को मान लेते हैं, एक पॉइंट जो है टू कमा वन, दूसरा जो है Q को माइनस टू कमा थ्री, ये एक्स वन हो गया, ये वाई वन हो गया, ये एक्स टू हो गया, ये वाई टू हो गया। X one plus x two मतलब कि टू प्लस क्या हो जाएगा, माइनस टू हो जाएगा, ठीक है ना, अपॉन में टू, और वाई मतलब कि वन प्लस थ्री अपॉन में टू हो जाएगा। तो ये क्या मिलेगा, zero comma four upon two मतलब टू, जीरो कमा टू मिल गया। ये लाइन क्या मिल गया बेटा, L equal to zero comma two मिल गया। अब एल और फोर कमा फाइव जो R है, फोर कमा फाइव, इसको दो पॉइंट को लेकर के लाइन वाला फार्मूला यूज़ कर लेंगे, ठीक है ना। ये एक्स वन वाई वन से कंपेयर कर लेंगे, इसको एक्स टू वाई टू से कंपेयर कर लेंगे जो। तो क्या था formula, y minus y naught equal to m बेटा, है ना, एक्स माइनस एक्स नॉट। तो मान लो यही जो ये पॉइंट है ना, यही जो है आपका एक वाई कहाँ गया,
X naught y naught
ये why not हो गया फाइव जो है, और, और ये एक एक्स नॉट हो गया, ये why not हो गया।
four x
पुट करते हैं y minus five m, y two minus क्या था फार्मूला, upon में x two minus
y two minus y one x one.
X minus x naught, ठीक है ना। एक्स नॉट की जगह पर क्या रख लेंगे, फोर। चलिए y minus five equal to y two की जगह पर फाइव, वाई वन की जगह पर टू, एक्स टू की जगह पर फोर, एक्स वन की जगह पर zero, x minus four, y minus five क्या बचेगा, थ्री अपॉन में फोर।
थ्री अपॉन में four x minus four, cross multiply four y minus twenty three x minus four, three four जा ट्वेल्व, हाँ ट्वेल्व जो है एक्स को इधर लाएंगे माइनस थ्री एक्स हो जाएगा, plus four y minus twenty और ये plus twelve equal to zero. तो क्रॉस मल्टी इसमें ऐसे लिख लेंगे minus three x plus four y क्या बचेगा, ये minus eight equal to zero, या three x minus four y plus eight equal to zero जो है। तो यही आंसर है, नोट कर लीजिए बेटा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट।
एट कटा है क्वेश्चन नंबर नाइन।
हाँ पुरानी वाली, पुरानी ओल्ड बुक में लिखा होगा क्वेश्चन नंबर नाइन, ओल्ड बुक में है बेटा क्वेश्चन नंबर नाइन, ठीक है ना। चलिए उसके बाद कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर।